दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, विदाउट इस वीडियो को आप पूरा देखें, कुछ भी कमेंट मत करना इस पर, ना ही डिसलाइक और ना ही लाइक करना, बिकॉज यार इस वीडियो को पूरा सुने, आप इस वीडियो को जज नहीं कर सकते। तो जैसा आप, आप देख सकते हो कि यार इस समय मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन होता जा रहा है, बिटकॉइन की कीमत भी घटती जा रही है और इसके बारे में जितनी भी नेगेटिव न्यूज़ निकल के आ रही है, जैसे बिटकॉइन पर टैक्स की, RBI plans and upcoming bill, इस तरीके की जो न्यूज़ निकल के सामने आ रही है, साथ ही साथ जो हाल ही में तुर्की में Cryptocurrency को बैन कर दिया गया था, उसका भी यार इफेक्ट अभी मार्केट पे देखने को मिल रहा है। और यार पहली बात कर लेते हैं हम सेलर्स की। अब जो कुछ बिगनर्स हैं, कुछ सेलर्स ऐसे हैं जिन्होंने यार अपना पूरा ही इन्वेस्टमेंट इसमें कर दिया, कहीं से भी ला लुआ के पैसा इसमें इन्वेस्ट कर दिया और अब रो रहे हैं कि यार भाई मेरे तो पैसे डूब गए, ये तो मेरे हज़ार रुपए के पाँच सौ गए, छः सौ या चार सौ, दो सौ, जो भी फॉर एन एग्जाम्पल इतने होते जा रहे हैं, मेरा लाखों रुपए का नुकसान हो गया। तो यार देखो एक सिंपल सी बात है, जब आपने इस Cryptocurrencies में एंट्री करी थी तो आप सभी को ये पता है कि यार ये जो Cryptocurrencies है वो वोलेटाइल है, बिल्कुल मार्केट नीचे भी जा सकता है, मार्केट ऊपर भी जा सकता है। तो आप यार इतना घबरा क्यों रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आता। सभी को पता है कि यार ये crypto market ऐसा ही है, अगर इसमें एक पंप आता है तो डंप भी आता है, मार्केट अगर उड़ता है तो क्रैश भी होता है, तो इसमें इतने डरने की बात नहीं है। और एक चीज और, बार बार अपने कॉइन्स की प्राइस को देखना बंद कर दो फिलहाल थोड़े दिनों के लिए, बिकॉज जितना ज्यादा आप देखोगे ना आपका माथा उतना ज्यादा घूमेगा, आप फालतू में डरोगे और सेल करने के बारे में सोचोगे कि यार मेरे तो पूरे पैसे डूब जाएंगे, इससे अच्छा है कि जितनी मिल रही है भी प्राइस उसमें भेज दो। तो ये गलत है यार, ये मतलब बचकानी हरकतें नहीं करनी चाहिए हमें इस सिचुएशन में। और जिन जो यार कमेंट करते हैं ना, मैंने चार लाख का लॉस झेला है, तुझे क्या पता ऐसे वैसे, भाई मैं मेरा पोर्टफोलियो आपको दिखाऊं क्या? मुझे भी पता है यार सभी को लॉस हो रहा है, सभी इस हमारी एक कम्युनिटी है यार, और इस कम्युनिटी में एक साथ सबको लॉस हो रहा है। ऐसा तो है नहीं कि यार आप ही का लॉस हो रहा है और हमारा तो प्रॉफिट हो रहा है। तो इतना यार आप क्यों पैनिक हो रहे हो? पैनिक होने की कोई बात ही नहीं है, ये तो बल्कि एक गोल्डन टाइम है। जिन लोगों ने भी यार थोड़ा बहुत इसमें इन्वेस्ट करने का मन बना रखा है वो इस समय मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। जितने भी अच्छे अच्छे कॉइन्स है जिन्होंने उनमें एंट्री नहीं ली है उसमें यार एंट्री ले सकते हैं। यार मुझ जैसे लोगों को तो लिए, मुझ जैसे लोगों के लिए तो ये गोल्डन एरा है, गोल्डन टाइम है, बिकॉज इस समय यार क्या है कि मार्केट अभी डाउन जाता जा रहा है तो वैल्यू भी काफी ज्यादा कॉइन्स की घटती जा रही है। और आप सभी को पता है यार जब भी मार्केट क्रैश होता है तो उसके बाद हमें पंप देखने को मिलता है, उसके बाद हमें ग्रोथ देखने को मिलती है। हर बार, हर बार की बात है भाई, ये कोई नया नया नहीं है। तो जो भी बिगनर्स है जो कि ऐसा नाटक कर रहे हैं, इस तरीके से घबरा रहे हैं, तो यार घबराने की बात नहीं है। आप अपने कॉइन्स को, करेंसीज को होल्ड करके रखिए, बिकॉज अगर इस सिचुएशन में आके आप अपना कॉइन्स को, करेंसीज को सेल करेंगे तो यार इसमें आप ही का घाटा है। इससे बढ़िया ये है कि यार थोड़ी देर के लिए करेंसीज को होल्ड के रखे और बार बार कॉइन्स की प्राइस को चेक करना बंद कर दे, इधर उधर घूम ले, थोड़ा सा गाना वगैरह सुन ले, इससे दूर रहे यार। Cryptocurrency मजाक नहीं है कि मतलब डाउन जा रही है तो घबरा जाओगे, ये तो सबको पता है यार, हर किसी को पता है कि यार Cryptocurrencies मार्केट ऐसा ही है, वोलेटाइल होता रहता है, ऊपर नीचे होता रहता है, तो घबराने की, घबराने की बात है ही नहीं। और दूसरी चीज, होल्डर्स, होल्डर्स अपना पेशेंस बनाए रखे, ये जितने भी नेगेटिव न्यूज़ आ रही है उनके चक्करों में ना आए, अपने कॉइन्स करेंसीज को आप सेल ना करें। इससे होगा क्या यार, देखो मैंने जैसा पिछले वीडियो में बता दिया था, खुद का तो नुकसान होगा ही, मार्केट को और भी ज़्यादा डाउन देखने को मिलेगा इस तरीके से अगर सभी अपने कॉइन्स निकालते जाएंगे। तो घबराने वाली बात नहीं है, मार्केट उठेगा और ज़रूर उठेगा, हम सभी को पता है। और बायर्स बायर्स के लिए तो भाई मतलब एक स्ट्रॉन्गली सजेशन है, अभी थोड़ा बहुत जहां आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, थोड़ा बहुत जोड़ा तोड़ा आपके पास रखा है, ठीक है, थोड़ा बहुत अगर पैसा है तो इन्वेस्ट कर दीजिए। मुझ जैसे लोगों के लिए तो भाई ये गोल्डन टाइम है, तो मैं तो इन्वेस्ट कर रहा हूं और आप सभी को सजेशन दे रहा हूं, जिनके पास थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा और है तो वो अभी बहुत अच्छा टाइम है, इन्वेस्ट कर दे। और डरने वाली कोई बात नहीं है यार, मैंने जैसा पहले ही कहा। और एक बात और, मैंने जो पिछला वीडियो अपलोड करा था जिसमें मैंने क्रिप्टो करेंसीज बैन के बारे में न्यूज़ बताई थी, उसमें मैंने आपको कंटेंट में तो एकदम साफ सुथरी बात कही थी। अब यार देखो थंबनेल में थोड़ा सा क्लिक बेट तो करना ही पड़ता है, बिकॉज आप सीधे साधे थंबनेल को देखकर उस पर क्लिक नहीं करते और फालतू में हम वीडियो अपलोड करते हैं और व्यूज नहीं आते तो हम भी डीमोटिवेट होते हैं। तो ये क्लिक बेट वगैरह तो यार मतलब यूट्यूब पर चलता रहता है, इसको लेकर आप थोड़ा नाटक ना करें, कमेंट में ये ना कि भाई तू यार ये क्यों फैला रहा है फलाना ढिमका, यार सब करते हैं, हर यूट्यूबर करता है, तो ये कोई गलत बात नहीं है। बट कंटेंट में आपको क्या मिल रहा है वो मैटर करता है। उसमें तो मैंने आपको कोई गलत इंफॉर्मेशन नहीं दी ना, तो वो ये सब कुछ समझने वाली बातें होती है। तो मार्केट का अभी जो हाल है वो इस तरीके से है कि होल्ड रखी है, जिन्होंने भी अच्छा खासा अमाउंट रख रखा है, सबका ही लॉस हो रहा है यार, आप ही का नहीं हो रहा। तो इतनी सी मेरी सजेशन है कि आप घबराए बिल्कुल भी ना, पैनिक बिल्कुल भी ना हो, और ये जो बार बार कॉइन्स वगैरह को चेक करते हैं, इनकी प्राइस वगैरह को, ये देखना अभी बंद कर दे। मार्केट उठेगा, उठना ही है इसको। तो आज के इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं किसी और वीडियो में, टिल then bye bye.